आपको लगताव डर्पूक होता जा रहे हैं, इसलिए हमें चिन्ता हो रहे हैं आप लटते जाओ, मैं नहीं सारे देश आपको सत्कारा होंगे भारत अब यह कमजोर भारत नहीं रहा है, भारत अब यह ताकतवर भारत बन गया है भारत की तरफ से कोई भी आप उठाकर देखने की जुरुरत करेगा, तो भारत उसका बहतोर जवाब देने की हैशित रखता है और ताकत रखता है, इतना ही मैं कहना चाहूंगा सेर, मैं और एक बात कहना चाहता हूं, राजना सिंग को देखकर मुझे यह लगा कि एक बात कहना जोरूरी है, हम सारे यहां गड़ीबों की बारे में चर्चा करते हैं, किसानों की बारे में चर्चा करते हैं, बेरोजगारी की बारे में चर्चा करते हैं, करना बाजीव है लेकिन मैं एक दुस्रे और निगाहों खिचने के कोशिस करते हैं सर ये presidential address में हमारा security concern की बारे में एक लब्स नहीं कहे गया मैं पुछना चाते हूं हमारा रक्सा मंती जी को बताए लादाक की हाल क्या है आपने कहा था कि status को anti को restore करेंगे जथा स्थीति को बाहाल करेंगे कहां बाहाल हुई है सर दीन पर दीन लादाक की हाला बुरा होते जा रहे हैं 2000 स्क्वेर किलोमेटर एडिया अतिक्रावन हो चुके हैं ये 20 राउंड military talks हुए हैं 28 राउंड diplomatic talks हुए हैं आज युआ चरबाहों ने जाने नहीं पाते हैं अपना जमीन पे वो चराई करने नहीं जा पाते हैं लादाक की लोगों को पूछिये क्यों ऐसा हो रहे हैं क्यों आप चुप बैठे हैं और उन्याचल से लेकर लादाक तक अहाल दिन पे दिन बुरा होते जा रहे हैं जब गलवान घाटी मिस्तर की घटना घटी जहां हमारा बिस जोवानों को सहाधत देने पड़ी आपने कहे दिया सार्टिपिके दे दिया कोई नहीं घुसा कोई घुसा हुआ नहीं है इसमें सबसे बड़ा अगर हिम्मत किसी को मिली है तो चाइना को मिले आप देखिये आपकी जमाने के पूरे 2014 से लेकर रास्ता एक के बाद एक चाइना पॉलिसी में आप फेली और और फेली और अब दरसाते है 2014 में देखो 2017 में देखो 2019 में देखो 2022 में देखो कभी दोकलम, कभी लदाक, कभी अरुनाचल, एक के बाद एक देखते जाएए, हमारे foreign policy में और security हला दीन पर दीन बत्तर होते जा रहे हैं, आपको यह नहीं सोच आ रहे हैं, आज मालदीप में क्या हो रहे हैं, आप मालदीप में क्या हो रहे हैं, इंडिया आउट नणा लगाते हुए, एक चुना होते हैं, और आपका अजित दोबल कहां थे उस समाई, 1966 में, अजिक्ष मोदे, तरी अधिर रंजनी शौदरी ने चुकी मेरा नाम लिया है, इसलिए मैं खड़ा हुआ हूँ, जो कुछ भी इनोंने कहा है, चीन के सम्मन्ध में, और साथी साथ भारत और चीन बाडर, यलेची के सम्मन्ध में जो कुछ भी कहा है, उस से मैं पूरी तरह से असामत ब्यक्त करता हूं, उसको मैं बेस्ट करने मुएं करता हूं, और कभी इस पर ने लिए आप चर्चा की अनुमत देंगे तो मैं अपनी बात उस पर मैं रखती हूँ सर मैं ने आपसे यजद लिया था कि मैं इसे पॉलिसी में बात करूंगे और कुछ नहीं राजना सिंग जी पिछले कई सालों से बार बार हम लोग गुहाल लगाते आते हैं कि चाइना की बारे में चर्चा हो चर्चा हो चर्चा हो चर्चा हो चाइना आज स्ट्रींग आप पाल की चलते हमें घेरे बंदी कर रहे हैं आपको यह नहीं देख पाते हैं आप अरे मालदीब हमारा हाथ से निकल जा रहे हैं मिनी कोई से 70 नौटिकल किलोमेटर दूर में हाई मालदीप आपको 8 डिग्री चनल की पता है 8 डिग्री चनल मिनी कोई से मालदीप के अंदर चलते हैं लाक्सादीप से मिनी कोई के अंदर 9 डिग्री चनल और मिनी कोई से मालदीप 8 डिग्री चनल Google अब देख लिजिए हमारे line हमारे C Lane of Communication जिसकर कोई था है जोष एक तरफ हरमुज एक तरफ मलक्का तरी एक तरफ हरमुज एक तरफ मलक्का अध्यक्रिक्षम होदे मैं गाल्प अधे प्लीज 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 प्लीस प्लीज प्लीज अध्यक्षमोदे मैं इस तरदन को आस्वस करना चाहता हूँ भारत अब यह कमजोर भारत नहीं रहा है भारत अब यह ताकतवर भारत बन गया है भारत की तरफ नहीं कोई भी आख उठा कर देखने की जुरुरत करेगा तो भारत उसका मुहतोर जवाब देने की हैशित रखता है और ताकत रखता है इतना ही मैं कहना चाहूंगा और अनावश्यक अपने देश को इस पार्लामेंट के फोरम पर बदनाम नहीं किया जाना चाहिए कभी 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 चर्चा करनी होगी था हम आपके चर्चा करनी मैं मैं कोई मानगरन बात नहीं करते राजना सिंग जी भरोसरा को मैं भी एक शेखुल्टर हूँ एक सरकार की देश की मैं जो कहें जाते हैं यह ओपोचरिक तरीके से जो कहें जाते हैं पेपर में कहिए टीबी में कहिए उसी की उसी को मैं उसी को मैं जिकर करते हैं अधिरंजन जी रक्षामंती जी ने आपको इस्पष्ट कर दिया आर्ज मिशे पर कि हम कोई भी चीज पर समझोता ना करते हैं न करेंगे और मैं यदि यदि यहां पर भले भले ही इनकी पार्टी की सरकार होती कांग्रस की सरकार होती यदि देश के मान सम्मान और स्वाहिमान का प्रस्ट लाता तो हमारी पार्टी पुर जोर तरीके से साथ खड़ी रही है और आगे हुआ खड़ी खड़ी रहती है इस तरीके से इ कॉंग्रेस पार्टी की तरफ से मैं बड़ी दावे की सत कहते हूं मेरा नेत्रिया मजूद है देश की रक्षा के लिए सारे कॉंग्रेस पार्टी आपके साथ खड़ा है अब निश्चित रहिए आप सेब लड़ते जाहिए आप लड़ते नहीं इसलिए हम आपको जिकर करते लड़ते नहीं हो आपको लगता डर्फूब को द हो जा रहे है इसलिए हमें चिंता हो रहे हैं आप लड़ते जाओ मैं नहीं सारे देश आपको सतκहरा होंगे अब आप ना कर नहीं सकते आज माल दिप में चाइना सिरसाश सी पोहुंचाए आज माल दिप में अब हाइडोगापिक सरफे बंदो चुके हैं हमारा फोच को बापस के लिए हुकुम दिया गए है और इंडिया आउट के नणा पर एक देश में चुना होते हैं जो हमारी देश चे सब सत्तर नौटिकल किलोमेटर दूर में आप चुप क्यों बैठे थे क्यों आप चुप बैठे सब देखिए 1966 में मालदीप के साथ हमारा संपर्ग बने थे आपको याद दिला दे राजीब गंदी की जमाने में 1988 में ओपरेसन केक्टस हम लोग किये थे मालदीप को उधार करने के लिए उस समाई आतलंकोबादी ने मालदीप को कब्जा कर लिया था राहूल गंदीजी क चलते हैं इसमें होते हैं बस ठीक है मैं माल लिया गलती है दिवांगत नेता हमारे डिपार्टल लीडर सर्गी और राजीब गंदीजी की नित्रितों में 1988 में ओपरेसन केक्टस हुआ था और गायूम को हम लोग हुआ से उधार किया था पता कर लो अभी इसलिए ना कहता ह हुआ आप काहिते हैं ना कॉंग्रेस कॉंग्रेस नहीं सारे देश आपके हमारे हमारे जहांबाज जुआनों की साथ खरा है